बॉलेवच की गलियारों में हेमा मालिनी और धर्मेंदर की बीटी ईशा देवल और भरत तखताने के टूपते रिष्टे को लेकर खूब गौसिप हो रही है इसकी शुरवात रेडिट के एक वाइरल पोस्ट की वज़र से हुई थी पोस्ट में कहा गया था कि मिया बीवी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चुल रहा है ऐसे में दोनों अलग हो गए है इसके बाद यूजर्स ने इस बात पर गौर किया कि पिछले साव से शुरू हुए फैस्टिव सीजन में इशा देवल को सेफ अपनी मा हेमा मालनी के साथ ही देखा गया था यहाँ तक आमिर खान के बीटी आयरा के रिसेपशन में भी वो अपनी मा के साथ पौची थी मा के अलावा इशा देवल अपनी दोनों बेटीओं के साथ भी नजर आई है इशा को छोटे बड़े इवेंस अकेले अटेंट करते देखा गया यहां तक यह अलग-अलग दीवाली पार्टीज में भी वो अकेली ही पहुची थी जबकि हमेशा से यह होता है कि वो भरत तख्तानी याने कि उनके पती के साथ इवेंस और पार्टीज में शामल होती हैं इतना ही नहीं सास हेमा मालनी के 75 जनम दिन के सालिबरेशन में भी भरत तख्तानी नहीं पहुचे थे इससे कपल के बीट सब कुछ ठीक ना होने के अफवाहों को और भी हवा मिली अब कपल से जुड़े सूत्रों ने इन अफवाहों के पीछे का सच भी बता दिया है सूत्रों के मुदाबिक ईशा और भरत के अलग होने की सभी खबरे जूटी हैं जून 2023 में कपल ने अपनी शादे के 11-20 साल गिरा मनाई थी इस मौके पर अक्ट्रेस ने पती के साथ एक रूमैंटिक मोनोक्रॉम फोटो भी शेर की थी तिलहाल इस पर आपका क्या कहना है हमें नीचे कमेंच करकी जरूर बताए ऐसी ही और खबरों से हमेशा बेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी और वीडियो पसंद आया हो तुब लाइक और शेर करना ना भूले